नमस्कार दोस्तों आप सभी का वेलकम एक पार फिर से और दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास स्मार्ट वाच है तो कैसे आपने इस वाच को अपने स्मार्ट फोन से कनेक्ट करना है कैसे आपने इस वाच में डे डे टाइम वगारा सेट करना है तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों इस वाच को फोन से कनेक्ट करने के लिए आप अपने स्मार्ट स्माटफोन में इंस्टाल करनी है यह आपको प्लेस्टों नेप आप अपने टाइब करना है और आप मैंने स्माटफोन में इस्टाल कर रहें तो मेंने यह आप यूह आप अपने ये अप open करनी है, यह देखिए कुछ इस तरह से, अगर आप अभी देखोगे तो देखिए watch में टाइम है वह सेट नहीं है, देखिए, आपने 10 बच के 5 मिनट वह रहे हैं और मेरे फोन तो देखिए आपे 5 बच के 16 मिनट हो रहे हैं तो वाच जो है वह हमारे फोन से connected भी नहीं है और दोस्तो इस वाच में जो डे डे टाइम है वह सेट नहीं है तो चलिए इसको connect कर लेते हैं तो पहले तो आपने फोन का जो Bluetooth है वह on करके रखना है देखिए अभी मेरे फोन का Bluetooth on है और उसके बाद आपने क्या करना है यहां पर जाना है टू एड़ पे यहां से आपने इसको अलाव कर देना है तो यहां पर आपकी जो watch है उसका model शो करेगा देखिए यहां पर शो कर रही है watch fit shot flex तो दोस्तो एंब्रेंट flex यह एंब्रेंट fit shot flex एक ही watch है एक ही watch के दोनों ही नाम है नाम में difference है बट watch सेम है तो दोस्तों यहां से आपने watch को select कर लेना है तो दोस्तों watch अभी मेरे smartphone से connect हो चुक है यहां पर आप दिख सकते हो देखिए watch में टाइम है वो set हो गया यहां पर देखिए time हो रहा है पांच बचके 17 मिनट यहां पर अगर आप center में जाओगे देखिए इस app में यहां पर देखोगे आप तो देखिए watch अभी connected दिखा र आपने इस option में जाना है notifications में यहां पर देखिए आप notifications जो है on कर सकते हो जो भी notification आपको चाहिए जैसे facebook, whatsapp, instagram, phone, messages के, gmail के तो यहां से जो जो आप notification enable कर दोगे वो सारे ही notification जो आपको अपने smart watch में फिर मिलने लग जाएंगे तो दोस्तों ऐसे आप अपने smart watch को connect कर सकते हो अपने smart phone से और इसमें आप day day time जो है set कर सकते हो embran flags में तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को अप लाइक कर सकते हो और चैनल को subscribe भी कर सकते हो